हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका digit hindi में, जहां आपको मिलती है नवीनतम जानकारी अपने पसंदीदा smartphones और अन्य गैजेट्स के बारे में। तो आज हम बात करने वाले हैं realme GT master edition की। हम एक नज़र डालेंगे इसके गेमिंग और कोर परफॉर्मेंस पर। और एक बात मैं आपको बता दूं कि ये इसका पूरा डिटेल्ड रिव्यू नहीं है। realme GT अधिक शक्तिशाली snapdragon 888 के साथ लॉन्च किया गया है। फ़ोन का मास्टर एडिशन भी प्रभावशाली प्रदर्शन का वादा करता है, लेकिन बेहतर किफ़ायती कीमत पर। पिछले realme master edition phones के डिज़ाइन के पीछे जिस व्यक्ति का हाथ था वही नाओटो फुकासावा इस फ़ोन के को डिज़ाइनर है। ये नया realme GT master edition 3 रंगों में लॉन्च किया गया है, वोयाजर ग्रे, लूना वाइट और कॉस्मोस ब्लैक। और इनमें से हमारे पास है वो पहला एक सूटकेस प्रेरित डिज़ाइन जो शाकाहारी चमड़े से बना है और इसमें है snapdragon 778 SoC। इस वीडियो के दौरान हम देखेंगे कि यह नया चिपसेट कैसा प्रदर्शन करता है और ये realme GT master edition को गेमिंग और भारी कार्यों के लिए एक अच्छा फ़ोन बनाता है या नहीं। इसके लिए हम कुछ बेंचमार्क नंबर्स का उपयोग करके फ़ोन का परीक्षण करेंगे और फिर उसके कुछ प्रतिस्पर्धी फ़ोनों के साथ उसके परिणामों की तुलना करेंगे। लेकिन इससे पहले कि हम कुछ रोचक जानकारी आपको दें, मैं आपको याद दिला दूं कि अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक का बटन दबाकर उसे नीला अवश्य कर दें। इसके अलावा हमारे वीडियोस को अपने दोस्तों और परिवार के साथ शेयर करना ना भूलें। तो चलिए हम बात करते हैं realme GT master edition की। सबसे पहले realme GT master edition की स्पेसिफिकेशंस। तो realme GT master edition Bharat में उन कुछ पहले फ़ोनों में से एक है जो नए snapdragon 778 SoC द्वारा संचालित होने वाले हैं। ये क्वालकॉम का नवीनतम मिड रेंज चिपसेट है जिसे एक उन्नत 6 नैनोमीटर निर्माण प्रक्रिया का उपयोग करके बनाया गया है। चिपसेट में 4 A78 prime core हैं, जिनमें से एक को 2.4 गीगाहर्ट्ज़ तक की पीक फ्रिक्वेंसी हिट करने के लिए प्रोग्राम किया गया है, जबकि अन्य तीन 2.2 गीगाहर्ट्ज़ की पीक फ्रिक्वेंसी को हिट करने में सक्षम है। क्वाड कोर CPU में 1.95 गीगाहर्ट्ज़ पर चलने वाले 4 A55 core भी हैं। GPU है Adreno 642L जो Qualcomm Snapdragon Elite Gaming को भी सपोर्ट करता है। इसे 8 GB तक रैम और 256 GB storage के साथ जोड़ा गया है। प्रदर्शन में सुधार के लिए realme GT master edition virtual RAM को भी सपोर्ट करता है, जो ज़रूरत पड़ने पर फ़ोन की रैम को और 5 GB तक बढ़ा देता है। अगर आप नहीं जानते तो मैं बता दूं कि वर्चुअल रैम जो है वो वास्तव में इसका अर्थ यह है कि यदि किसी भी हैवी टास्क के लिए आपकी रैम कम पड़ जाए तो स्टोरेज का ही कुछ हिस्सा रैम की तरह काम करने लगता है। Realme का दावा है कि ये लोड टाइम को कम करने और मल्टीटास्किंग अनुभव को बेहतर बनाने में मदद करता है। हमने पाया कि ये एक मार्केटिंग क्लेम है जिसकी कि वास्तविक जीवन में ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि फ़ोन अपनी भौतिक रैम के साथ ही अच्छा प्रदर्शन करता है। इनके अलावा realme GT Master Edition में कई अन्य हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर फीचर्स भी हैं जो इस डिवाइस पर गेम खेलने और भारी भरकम एप्लीकेशंस चलाने के आपके अनुभव को बेहतर बनाता है। उदाहरण के लिए phone 120 hertz Samsung AMOLED display के साथ आता है जो DCI P3 colour gamut के 100% कवरेज को सपोर्ट करता है। Display 360 hertz touch sampling rate को भी सपोर्ट करता है, जो कि सबसे तेज नहीं कहा जा सकता, लेकिन फिर भी इस प्राइस रेंज के फ़ोन के लिए काफ़ी अच्छा है। पैकेज को पूरा करने के लिए इसमें Realme के 65 what super dart charging की सपोर्ट है और एक है ड्यूल सेल 4300 mAh की बैटरी। अब जान लीजिए realme GT Master Edition की गेमिंग और ओवरऑल परफॉर्मेंस के बारे में। सभी हार्डवेयर जिनका हमने अभी उल्लेख किया था एक शक्तिशाली उपकरण बनाने के लिए एक साथ आते हैं जो बिना किसी परेशानी के ट्विटर और इंस्टाग्राम जैसे अधिक उपयोग के ऐप्स को संभालने में सक्षम हैं और बिना किसी परेशानी के मल्टीटास्किंग और हैवी गेम्स खेलने में भी सक्षम हैं। जैसा कि हमने अपने परीक्षण के दौरान पाया, realme GT Master Edition device में ऐप्स और गेम्स दोनों ही फ्लॉलेस चलती हैं। फ़ोन उपयोग करने में तेज़ लगता है। अपने परीक्षणों में हमने कई बेंचमार्क टेस्ट और कुछ गेम खेलकर इसकी परफॉर्मेंस टेस्ट की। गेमिंग के लिए realme GT Master Edition ने कॉल ऑफ ड्यूटी मोबाइल और Asphalt 9 Legends जैसी गेम्स को उच्चतम संभव ग्राफिक्स सेटिंग्स पर अत्यंत आसानी से संभाला। हमारी विश्वसनीय गेम बेंच सेवा ने खुलासा किया कि अधिकतम सेटिंग्स के बावजूद ये दोनों गेम 60 फ्रेम के औसत FPS और 100% की स्थिरता पर चल रहे थे। हम इस स्तर के प्रदर्शन से काफ़ी प्रभावित थे, क्योंकि इससे पहले कुछ मुट्ठी भर डिवाइस ही ऐसे हैं जिन्होंने हमारे गेमिंग परीक्षणों में इतने अच्छे स्कोर दिखाए। हालांकि ऐसे कई फैक्टर्स हैं जो इसके अच्छे प्रदर्शन में योगदान करते हैं। संभवतः सबसे महत्वपूर्ण तथ्य है क्वालकॉम का snapdragon 778 SoC, जो इसकी परफॉर्मेंस में स्टेबिलिटी प्रदान करता है और अंततः एक स्मूथ और स्टटर फ्री गेमिंग अनुभव मिलता है। इसकी पुष्टि करने के लिए हमने CPU throttling test सहित कई बेंचमार्क का उपयोग करके चिपसेट के प्रदर्शन का परीक्षण किया, ये जानने के लिए कि डिवाइस का ऑक्टा कोर CPU load के तहत कितना अच्छा प्रदर्शन कर रहा था। ये परीक्षण 20 मिनट तक चला और जो परिणाम हमें मिले वे काफ़ी आश्चर्यजनक थे, क्योंकि परीक्षण के अंत में डिवाइस के थोड़ा सा गर्म होने के बावजूद परीक्षण के दौरान थ्रॉटलिंग का कोई संकेत नहीं दिखाया।
अब जान लीजिए बेंचमार्क स्कोर्स। बेंचमार्क पर चलते हुए प्रदर्शन फिर से काफ़ी अच्छा था। वास्तव में इन परिणामों ने realme GT master edition के क्लॉकिंग नंबर्स को उन डिवाइसेस के काफ़ी करीब दिखाया जिनमें अपेक्षाकृत शक्तिशाली चिपसेट था, जैसे snapdragon 870 SoC वाला Mi 11X और MediaTek Dimensity 1200 SoC वाला Poco F3 GT। उदाहरण के लिए AnTuTu में realme GT master edition ने एक उच्च स्कोर हासिल किया जो Xiaomi में Mi 11X और Poco F3 GT की तुलना में लगभग 15% कम था। और जैसा कि आप अभी अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, Geekbench के सिंगल कोर और मल्टी कोर दोनों परीक्षणों के लिए भी यही स्थिति थी। GPU performance का परीक्षण करने के लिए हमने 3D mark wild life का उपयोग किया, जहां realme GT master edition ने 2487 अंक प्राप्त किए। ये Mi 11X द्वारा दिखाए गए 4166 अंक और Poco F3 GT द्वारा बनाए गए 4197 अंकों से काफ़ी कम था। ईमानदारी से कहूं तो ये थोड़ा आश्चर्यजनक था, क्योंकि हम फ़ोन के प्रदर्शन में बेहतर संख्या की उम्मीद कर रहे थे, विशेष तौर पर गेमिंग परिदृश्यों में देखते हुए। अब बात करते हैं कि क्या आपको ये ख़रीदना चाहिए या नहीं। तो दोस्तों, अपने परीक्षणों के परिणामों को यदि हम देखें तो हम कह सकते हैं कि realme GT master edition एक ऐसी डिवाइस है जो अपने परफॉर्मेंस के बारे में किए गए वादों को पूरा भी करता है, उचित मूल्य में शक्तिशाली प्रदर्शन और एक प्रीमियम अनुभव प्रदान करता है। हालांकि बाज़ार में इसके प्रतियोगी बहुत हैं, लेकिन फिर भी अपने मूल्य और प्रदर्शन के कारण उम्मीद है कि ये realme की ओर से एक लोकप्रिय पेशकश बन सकता है। Realme GT master edition की विशेष विशेषता यह है कि इसका शक्तिशाली चिपसेट है और आपके द्वारा दिया गया भारी से भारी काम ये अच्छे से संभालता है। इसका डेडिकेटेड GT mode device के गेमिंग प्रदर्शन को बढ़ाने के लिए सब कुछ करता है। यदि आप एक गेमिंग फ़ोन की तलाश कर रहे हैं और वो भी इस बजट सेगमेंट में, तो जिसमें कि कई फ़ोन्स की आपस में ज़बरदस्त टक्कर है, तो ये नया realme device आपके लिए निश्चित रूप से एक अच्छे विकल्प के रूप में उभरता है। तो दोस्तों, ये थे हमारे विचार realme GT master edition के विषय में। अब अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इसे अपने दोस्तों के साथ साझा करना ना भूलें, साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें ताकि ये सुनिश्चित हो सके कि आप हमारे किसी भी वीडियो को देखने से चूक ना जाएं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you and bye.